भारत के इस मंदिर में छिपा है ऐसा राज, जिसके सामने वैग्यानिकों ने भी मान ली है हार, जैपूर, भारत में कई ऐसे राज है जिनका अभी परदाथाश होना बाकी है, आज हम आपको एक ऐसे राज के बारे में बताने जा रहे है जिसके सामने वेग्यानिकों ने भी अपने गुठने टेक दिये है क्योंकि एक मंदिर में एक ऐसा रहस्य छिपा है जिसके बारे में कोई भी पता नहीं लगा पाया है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार ये गोवा में स्थित बेसिलिका ओफबॉम जीसस चर्च में सेंट प्रांसिस जेवियर का पिछले 450 साल से एक मृत शरीर रखा हुआ है हैरान कर देने वाली बात है कि वो शरीर आज तक भी सडागला नहीं है इस शरीर को यहां पर सहेज के रखा गया है कहा जाता है कि इस शरीर में से आज भी खून निकलता है ये राज पिछले सैकड़ों सालों से ऐसा ही बना हुआ है जानकारी के लिए बता दे कि प्रांसिस जेवियर का जन्म साथ अप्रेल 1506 को स्पेन में हुआ था पुर्तगाल के राजा जौन थर्ड ने उन्हें जेसुइट मिशनरी के अंतरगत धर्म प्रचार के लिए गोवा भेजा था उस समय गोवा पुर्तगाल के राज में था बताया जा रहा है कि इसकी मौत एक समुंदर की यात्रा के चलते हुई थी सेंट जेवियर का कहना था कि उसको गोवा में ही दपनाया जाए शिष्यों ने उसके शरीर को तीन बार दपनाया लेकिन तीनों बार ही उसका शरीर वैसा का वैसा मिला था एक महिला का दावा है जब सेंट प्रांसिस जेवियर की डेट बॉडी के पैर में उसने सुई चुब होई तो उसमें से खून निकला उन्होंने 9000 मिल के क्षित्र में घूम कर प्रचार किया और लाखों लोगों को इसा मसीह का शिश्य बनाया मिशनरी समाज के मुताबिक वे सचे मिशनरी थे